आज हम लोग का अंतिम पड़ाओं पे हैं जो यहां पे गीता अंतराश्टी महुत्सव है तो हमारे साथ में भाई भी आएव हैं इन से कुछ कोशन पूछने वाला हूं कि आपका टोटल एक्स्पियेंस क्या रहा और हमारे जो दर्सक है आप आपका जो व्यू है आप सेर करो जिसे हमारे दर्सक यहां पर आकरके अंतराश्टे आंदन को इने सके तो काफी मज़ा हूआ कुछ देहन को मिला बहुत कुछ सीखने को मिला एक तो हम इनुवर्टिटी से आया हैं तो यहां पर हमने हर्याना कल्चर को जिया साथ ही साथ अगर आप मैं शुरुआत कर बताओं तो सबसे पहले हम लोगों बस से मंदिर के प्राग्रम टकाए उसके बाद आने के बाद चुथी आप तुभा हम निकले थे तो काफी हम लोगों को भूक लगी हुई थी तो अगर आप खाने पीने की बाद करोगो तो आपको हर अप्शन अबलिबल है अगर आप प्योर वेज हो तो आप वैसनो ढवा की तरह कभी खाया तो अब आप खाने के बाद जब हम घूमने के और निकले तो हमने देखा तो आप अगर देखो उसमें हस्त कला जो आप मिट्टी के जो मूर्ती होता है जो चोटे चोटे उद्धोग दाता लोग है उन्ह नेहरू जैकेट है खादी उद्योग है इसके हर चीज आपको मिल सकती है साथ में आप देखोगे तो आप लिटरिचियली अगर साहित का अगर पटना पसंद करते हो तो यहां पे चुपी हमारा यहां का को भी को थीम है गीता महसाफ इससे संब्धिक आपको हर एक सब्सक्राबे मिल रही है और इंगलिश की कुछ नॉबिल्स प्रकारा मिल रही है बैग मिल रहे है फिर अगर मैं लड़क्यों की बात करूं साथ करते हो अगर वह भी आए बिल्कुल उनके भी जितने भी और भी से समान हे रहा है उनसे जमनी तो सारा कुछ यहां पर देख पिरवा लिया फिर एटियम भी पासले साथ अबिलिबल हो गया और फिर मैं हर स्टॉल की बात करें तो लगभग आपको हर स्टेट के स्टॉल रहे है बिहार हर्याना धारकंड उत्तर परदेश सभी जहों के स्टॉल आप देखने को मिलेगे और आप बहुत मज़े करने वा महादेव जी का मंदिर है और सामने मैंने देखा एक यहां पर और विष्णु जी का मंदिर बन रहा है जो काफी भग है और अभी चुकि वह पुरा कंप्लीट नहीं हुआ है तो आने वाले समय में हो जागा और मुझे ऐसा है कि एक चुकि यह अंतरास्तर पर हो रहा है तो मंदिर के बन जाने के बाद यहां के ध्यवता और बढ़ी है मेरे एक स्वाल है है कि जो चात रहते हैं वो गीता के बारे में नहीं जानते हैं नहीं यह इंतरास्ति यह संभिलन के बारे में जानते हैं तो आप उनको कैसे प्रहरेत करोगे लिए अब इन्हों ने भाई ने गीता के बारे में जानते हैं तो जैसे हम लोगों लगबक सभी ने और स्रीकृष्ण अर्जून का जो उन्होंने ग्यान दिया तो पुरुक्षेत्र के बारे में हमीज़ा सुनते रहते हैं कि महा भारत के कहा लड़ाई हुई जीके का जब भी प्रशना आता है तो हमारे मा को अनुभव करोगे कि बिल्कुल यहां पर मैंने जैसे गेट पर आया तो स्रीकृष्ण के बहुत बड़ी प्रतिमा थी और बीच में चुकी राश्पती जी उप्राश्पती आपना आई हुए थे तो वहां पर जो जो प्लेस जहां पर रच पे जो यदा यदा धर्मश्य करने वाले स्लोक उन्होंने कहा है वहां पर चुकी आज इंट्री इलाउं नहीं था जी कुछ प्रोटोकॉल खोते हैं इसे कारण से बाकी ओवर्राल आप खुब इंजवाई करों कि ठाने में अगर मैं बात करूं तो जैसे कि अब भी हमारे साथ में और भी भाईया हैं जि तो हमारे साथ में भाईया हैं तो आप अपना एक्सपें सेर करिए जैसे आपने पूशन पूशा कि आप स्टुडेंटों को कैसे अप्रेडित करें कि वह कहां पर कैसे हैं विजारती होते हैं हम भुतिक ज्यान तो लेते हैं अपने जीवन को जीने के लिए कोई फिजिक्स कि अध्यारायान के मंदिर में और महादेव के मंदिर में खड़े होकर यह बोलना चाहता हूं कि इतने भी इस्टुडेंट हैं विजयारत्मिंग तौर पर भगवान कृस्ट के जिए ग्यान दिया जिक्सा का जो ग्यान दिया है वह इस तौर पर यहां पे लोग आए तरह- साम बेद रीगवेद अथरवेद इतने चारों बेद हैं बहुत तरह के अलग अलग आप यासे सुने होंगे किसी इसकौन का जो भागवत गीता का जो स्वरूप है वही मार्केट में अभलेवल वेकिन जब आप यहां पर आओगे ना तो ज्यान गंगा ने भी पब्लिक पब तरह के नोवेल्स हैं तो मैं यह तो कहूंगा कि लोग जो भी बच्चे हैं या जो और भी जुतने भी लोग हैं मोड़े जो हमारा यंग जनरेशन है मैं कहूंगा कि भागवत गीता का हर दिन एक स्लोक इंसान पढ़े एक किताब किताब पढ़े ना मैं कहता हूं क्या ध्य कि लोग को विजार्थी को सब को यहां पर आते एक भगवान के इस चल्वान के लिए किताब मिलेंगे किताब और गेम्स तक रहना चाहिए आपको बाहर में भी जो हमारा इतिहास है जो हमारा चाहिवा महाबारत चाहिए रमायन जो हम लोग सीप सीरियल में देखेंगे कि लिए उसको अन दा ग्राउंड हम लोग आकर के देखना चाहिए हमारे साथ एक चोटा सा मित्र मिला है जो अभी यहां के मेला के बारे में बताने वाला है आपका नाम क्या है मैं चटीक अक्षा का चातर हूं मैं कैटल से हो मैं भी आडिम स्कूले पढ़ता हूं यहां का महाभारत तो इती श्री कृष्ण के साथ वह भी थे अर्जुन जिनने आप महाभारत लोड़ी युदि लड़ा का पंड़ वो के साथ इसलिए क्या आपने रावायन या महाभारत सिरियल देखा है यस देखा है मैंने वह अच्छा देखा है अपको उससे क्या प्रेरित मिल है हेलो दोस्तों अभी जो हमारे साथ अंजली है जो हमारा एक यूट्यूब सब्सक्राइबर जो यहां पर मिली है तो इसे मैं कुछ जानकारे लेना चाहता हूं एक्चली जो लड़किया होती है मुस्टली जो फोकस करती है कि स्वापिंग पे कुछ-कुछ नया स्वापि क्या आपको ऐसा कुछ यहां देखने को मिला जो आप चीजों को खरीद करके घर ले जा सकते अब अपने ममी के लिए जा सकते हैं हां बिल्कुल जैसे की हैंडी क्राफ्ट यहां पर बहुत सारे क्लोथ मिल रहे हैं जैसे बिहार का मदूबनी पेंटिंग का कुड़ती या फिर उत्राखंड का बहुत सारा क्लोथ या फिर चतिसगर का जूती वेगेरा पंजाब का जूती ऐसे दिख रहा है और सबसे जादा अच्छा यहां पर कुछ मिल रहा है तो वोड़न चीजे जिसे वोड़न के जुमके वोड़न की यरिंग्स जो कि मैंने अपने लिए और आप चारों तरफ भीड़ी भीड़ देखिएगा लगबंग नहीं भी तो दस लाख लोग यहां पर सुबह से अभी तक आ चुके हैं और यह भीड़ देखकर कि आपको ऐसा नहीं लगएगा कि आप घबराईएगा आप उस चीज से कनेक्ट कर पाईएगा कि एक पॉजिट खिल यहां कि यहां पर गड़ोर्य माहराज की मूरति यहां पर क्रिशन जी की मूरति शीवीजी की मूरति यहां पर दर्शं कर पाएग सब कुछ बहन Сब्य मतलब बहुत अच्छे से हो चुका है और हम यहां पर वो एसा व आसुरूँ आपको देखने को मिला क्या मतलब एक होता है na कि कयो पर अपने कर फेसलेटि नहीं होता है क्या लगता है यहाप अपने था शरक्राण करें यहां पर हर जगह पे जहां से हम एंटर किया मंदिर में वहाँ से लेकर के एंड तक हर कदम कदम पर मेलाओँ के लिए कर दो लेकिन परांगन के बीच आ रहा है वह एक मतलब अवल दर्जेगा था चलिए तैंक यू जैसे बहुत बताइए कि यहाँ पर बहुत सारे मैलाओं के लिए सही है कुछ है जास यू पी आई काम नहीं कर रहा बात है actually क्योंकि आज wise president आने वाले थे, चलिए, thank you.